हाई एव्रिवान मैं आपकी दोस्त आपकी पर्सनल हेल्थ एडवाइसर आज किस वीडियो में हम जानेंगे वजायना को लिख करने यानि योनी को चाटने से क्या लड़कियों को मजा आता है और वजायना को लिख करने यानि चाटने का एक तरीका होता है तो वो सही तरीका क वजाना को लिख करते हैं कैसे करना चाहिए इसके क्या benefit होते हैं तो चलिए वीडियो में देखते हैं आज के वीडियो का topic है How to lick Vagina वजाना को लिख करना बहुत हलफुल होता है तो वो बात तो हम बात में करेंगे लेकिन अभी इस वीडियो में देखते हैं बेजान को लिख कैसे करना है ऐसा नहीं है बस अउनली अपने उल्टा सीधा जैसा मजजे चाहे आप वजाने को लिख करती चाहे इसका भी तरीका होता है आप सही तरीके, साएव जाना को लिख करेंगे तो वह फील आती ये वह फील आना चाहेन आपके मुमें दूसरी चीज आप अच्छी तरीके से इंज्वाय भी कर पाएंगे अगर आप सही तरीके से वजायने को लिख करेंगे तो क्या करना है आपको सबसे पहले आप ये देखेंगे वजायने के ऊपर का एक चोटा सा दाना होता है दाने जैसा होता है आपको उसे टच करना है अपनी उंगलियों की मदद से आपको directly टंग का इस्तमाल नहीं करना है आप वजायने के उपर जो चोड़ता दाना होता है उसको टच कीजिए धीरे धीरे से उंगलियों से सहलाईए डिरेक्ली आपको वजायना के ओल के अंदर नह लगती है तो कॉ device का जो होता है जब आप उसको करेंके आप उसको चातेंगे तो गां कहा है अपकी टंग बहुत जादा सॉक्ट होती है आप अपनी टंग से बहुत ही आसानी अपने अरगोपर कर सकते हें जिससे कि आपने सबसे पहले उसी पर concentrate करना है फिर उसके बाद सबसे पहले इस दाने को आप जितना ज्यादा टंग से सहलाएंगे उतनी ही excitement बढ़ती है और आपका female partner उतना ही ज्यादा आप से attractive होता है उसके बाद जब वजायना के नीचे आप hole में आएंगे तो आप अपनी finger से और अपनी टंग से दोनों की help से धीरे धीरे से सहलाएंगे टंग को touch कीजिए जैसे आप बाहर से टंग को touch करते जाएंगे तो खुद बखुद फ्लू होना चालू हो जाता है जैसे आप टंग से touch करते जाएंगे तो फिमेल खुदी-खुद अंदर से area खुलने लगता है फिर आप hole के अंदर टंग को fold करते हुए लेकर जाएंगे दोस्तों आपको open टंग से ये काम नहीं करना है वो धीरे से अंदर नहीं जा पाएगा आप टंग को fold कर लीचे और उसके बाद आपको अंदर लेकर जाना है बाहर के area को आप fully open टंग से touch करेंगे और अंदर की area को आपने टंग को fold करते हुए अंदर लेकर जाना है तो इस तरह से आप वजायना को लिख कर सकते हैं जो fluid होता है आप उसको अंदर भी ले सकते हैं वो काफी healthful होता है लेकिन अगर आपके female partner को कोई भी sexual disease है HIV है hepatitis है या फिर कोई भी problem है तो आप ये काम ना करें और कुछ चीज़े जैसे कि आपको firstly talk करनी चाहिए अपने firstly talk करना चाहिए अपने partner से female partner से and next आपने hygiene को maintain करके रखना होता है आप अच्छी तरह से साफ सफाई करें उसके बाद इस किरिया को start करें तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपने देखा कैसे वजायना को लिख करते हैं सह